तो यहाँ पे हम लोग को डाउनलोड करना है JDK. तो मैं यहाँ पे गूगल browser पे यहाँ पे मैंने लिख दिया JDK. आपको जो सबसे पहला वेबसाइट दिखेगा that is Oracle dot com, उस पर क्लिक करना है, that is Java download. इस पर मैंने क्लिक कर दिया है। ये विंडो आ गया है। ये देखो यहाँ पे आपको दिख रहा है विंडोज़, क्योंकि अपना सिस्टम क्या है विंडोज़, मेरा सिस्टम विंडोज़ है तो मैंने विंडोज़ पे क्लिक कर दिया है। तो यहाँ पे हम लोगों को सेलेक्ट करना है ये सेकेंड ऑप्शन, यहाँ पे ये देखो इस पे क्लिक कर दिया है मैंने। ये हो रहा है हम लोगों का डाउनलोड। तो ये डाउनलोड हो गया कंप्लीट। इस पे मैं क्लिक कर दूँगी, येस पे क्लिक करेंगे, नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे and then next and then close. तो ये हो गया हम लोगों का डाउनलोड। अब मैं जाऊंगी सी प्रोग्राम फाइल में, जावा में, ये दिख रहा है JDK 17.0.1 and then bin. ये हो गया अपना पाथ, ये मैं कॉपी कर देती हूँ। और अब हम लोग जाएंगे कंट्रोल पैनल में, और तो यहाँ पे मैं जाऊँगी सेटिंग में। ये देखो ये आ गया हम लोगों का सेटिंग। और अब मैं यहाँ पे सर्च कर देती हूँ एनवायरनमेंट, ई एन वी लिखोगे तो आ जाएगा। यहाँ पे हम लोग करेंगे edit the system environment variable, ये सेलेक्ट कर लिया मैंने। अभी यहाँ पे एडवांस सेलेक्ट करोगे एंड then environment variable, उसके बाद ये सिस्टम वेरिएबल दिख रहा है, सिस्टम वेरिएबल में जाएंगे हम और यहाँ से हम लोग सेलेक्ट करेंगे पाथ। ये देखो पाथ सेलेक्ट करने के बाद हम लोग एडिट पे क्लिक करेंगे। एडिट पे क्लिक करने के बाद यहाँ न्यू पे क्लिक कर लो और उसको जो कॉपी किया है ना उसको यहाँ पे पेस्ट कर देंगे हम लोग एंड then okay पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे हम लोग न्यू, ये न्यू पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे लिखेंगे Java_HOME। ये लिख दिया वेरिएबल नेम में मैंने Java_HOME, और जो अपने हम लोगों ने कॉपी किया है ना उसको यहाँ पे मैं पेस्ट कर देती हूँ, बट यहाँ से बिन जो है वो निकाल दे रही हूँ। तो अपना बच गया C program file Java JDK 17.0.1। ये हो गया हम लोग का सेट। यहाँ पे हम लोग कर देंगे ओके पे क्लिक एंड then okay पे क्लिक कर दो। ये हो गया हम लोगों का इन्वायरमेंट वेरिएबल सेट। अब हम लोग यहाँ पे कमांड प्रॉम्प्ट ओपन कर देते हैं। ये ओपन कर दिया मैंने कमांड प्रॉम्प्ट। अब मैं यहाँ पे लिखती हूँ Java वर्जन।
ये देखो अपने को दिखा रहा है कि कौन सा जावा वर्जन हम लोगों ने इंस्टॉल किया है 17.0.1। JDK इंस्टॉल कर दिए हैं हम लोगों ने अपने computer में, अपने पीसी में, अपने सिस्टम में। तो अब हम लोग एक सिंपल प्रोग्राम एग्जीक्यूट करके देखते हैं कि वो एग्जीक्यूट हो रहा है या नहीं। तो मैंने एकदम सिंपल प्रोग्राम लिखा है, क्लास का नेम दिया है हेलो वर्ल्ड, इसीलिए फाइल का नेम भी क्या दिया है हेलो वर्ल्ड। तो मैंने क्या किया, एच ड्राइव में एक फोल्डर बनाया है जिसका नेम दिया है जावा और उसमें ये फाइल सेव किया है एज ए हेलो वर्ल्ड और इस एक्सटेंशन दिया है जावा और उसमें मैं प्रिंट कर रही हूँ हेलो वर्ल्ड। ठीक है, अब मैं ओपन कर देती हूँ यहाँ पे कमांड प्रॉम्प्ट। तो मैं एच ड्राइव में जाऊँगी क्योंकि मेरा फोल्डर जो मेरा प्रोग्राम है वो सेव है एच ड्राइव में। और यहाँ पे मैं लिख देती हूँ सी डी जावा क्योंकि मेरा फोल्डर का नेम जावा है, इसके लिए यहाँ पे सी डी जावा लिख रही हूँ। एंड देन यहाँ पे मैं लिख रही हूँ जावा सी प्रोग्राम का नेम, प्रोग्राम का नेम है मेरा हेलो वर्ल्ड डॉट जावा। ये कंपाइल के लिए है, कंपाइल हो गया अपना, ये हो गया कंपाइल। अब हम लोग क्या करेंगे, इसको एग्जीक्यूट करेंगे। तो यहाँ पे एग्जीक्यूट करने के लिए Java and then file name, ये देख लो हो गया अपना एग्जीक्यूट। मतलब हम लोगों का जो JDK है वो प्रॉपर इंस्टॉल भी हो गया, एनवायरनमेंट वेरिएबल भी सेट हो गया और अपना एक सिंपल प्रोग्राम भी एग्जीक्यूट हो गया। Thank you.